A charge Q is distributed over two concentric conducting thin spherical shells radii r and r. If the surface charge density on the two shells are equal, the electric potential at the common center is. Okay, देखो क्या दिया है यहाँ पर, there is a charge Q, तो वो के चार्ज स्प्लिट हुआ है, एक है अंदर वाले स्फीयर पे मान लो Q1 है, बाहर वाले स्फीयर पे Q2 है, तो ये Q1 प्लस Q2 का वैल्यू क्या आ जाएगा, Q आ जाएगा। बाद में दोनों का उसने क्या दिया है, सरफेस charge density सेम दिया है, तो rho R sigma R is equal to sigma capital R. तो हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, इस सिग्मा का वैल्यू क्या होता है, चार्ज अपॉन एरिया, तो charge upon sphere 1 that is Q1 divide by उसका एरिया क्या है 4 pi R square is equal to Q2 divided by क्या आएगा 4 पाई कैपिटल आर स्क्वायर। मतलब यहाँ से Q1 by R square is equal to क्या मिलेगा, Q2 divided by R square. तो ये जो Q2 है वो Q2 क्या मिला, Q1 into capital R square divided by small R square. इसको याद रखना, मे बी आगे जाके इसका हेल्प लगने वाला है। ओके, आगे बढ़ते हैं हम लोग। Electric potential at the common centre बोला है, तो electric potential at the common centre आएगा electric potential due to sphere 1 plus electric potential due to sphere 2, and sphere 1 की वजह से कितना आएगा के क्यू वन बाय छोटा आर प्लस स्फीयर 2 की वजह से के क्यू टू डिवाइड बाय बड़ा आर आएगा, राइट। अभी यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं, देखो कि ये जो Q2 है we can replace this Q2 by, आपके पास है देखो Q1 का Q2 का वैल्यू उसके साथ रिप्लेस करो, तो ये K by R into Q two क्या है Q1 बड़ा आर स्क्वायर डिवाइडेड बाय छोटा आर स्क्वायर। तो यहाँ पे आर आर कैंसिल होगा और ये Q1 है तो ये के क्यू वन कॉमन आ जाएगा, इवन आर भी कॉमन आ जाएगा। देखो आर स्क्वायर को कॉमन लेंगे तो अंदर क्या बचेगा, यहाँ पर आर बचेगा और यहाँ पर कैपिटल आर बचेगा। सही किया ना हम लोगों ने। तो V का वैल्यू मिला K Q one by R square R plus R. अच्छा, अभी ये Q1 को मुझे रिप्लेस करना है इन टर्म्स ऑफ Q, तो हमें पता है कि Q1 plus Q two is equal to क्या होता है, कैपिटल Q है। तो Q1 का वैल्यू क्या आ जाएगा, Q माइनस, हम्म, Q माइनस, अच्छा हम लोग क्या करेंगे, ये जो आपका Q2 है ना, Q2 का वैल्यू पुट करेंगे। Q2 का वैल्यू क्या है, Q1 बड़ा आर स्क्वायर डिवाइडेड बाय छोटा R square is equal to capital Q। अभी यहाँ पर देखो, अगर मैं Q1 बाय आर स्क्वायर को कॉमन निकालता हूँ तो यहाँ पर क्या बचेगा, तो यहाँ पर बचेगा R square plus R square is equal to Q। तो ये आ जाएगा Q1 divided by R square is equal to क्या है, Q divided by R square plus R square. इसको अगर मैं इस इक्वेशन में पुट कर देता हूँ तो V का वैल्यू क्या आएगा, देखो K, K मतलब one upon four pi epsilon naught, ये बाद में इसका वैल्यू क्या है Q divided by R square plus R square and ये क्या है R plus R है। तो फाइनली आपके पास जो आंसर मिला capital Q into R plus R divided by four pi epsilon naught into R square plus R square. ऐसा कोई ऑप्शन है क्या? Q into R plus R divided by four pi epsilon naught into R square plus R square. तो ये ऑप्शन सी के साथ मैच कर रहा है, तो option C is a correct one, right.